जय हिंद फ्रेंड्स। करंट अफेयर्स की सीरीज में आज जिस टॉपिक के साथ हम लोग उपस्थित हुए हैं वो टॉपिक एनर्जी सेक्टर के लिए, अपने एनवायरनमेंट के लिए, भारत की ऊर्जा सुरक्षा के लिए बहुत ही ज़रूरी टॉपिक है। और हाल फिलहाल ये न्यूज़ में इस वजह से था, हमेशा एक न्यूज़ में रहेगा, कभी किसी प्लांट में लीकेज के कारण, कभी वाटर की शॉर्टेज के कारण, कभी ना कभी मतलब मुद्दा न्यूज़ में हमेशा बना रहता है। अभी एक दो साल पहले किसी यूनिट में लीकेज हो गई थी, तब ये मुद्दा बहस में आया करंट अफेयर्स में। तो इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड है आज का हमारा टॉपिक, वो है भारत की नाभिकीय ऊर्जा। और उसका एक सब टॉपिक है जिसका जिक्र आज हम लोग करने वाले हैं, वो है फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये भारत की ऊर्जा सुरक्षा के लिए, एनर्जी सेक्टर के लिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी इसको रख सकते हैं इस सेक्शन को। भारत की नाभिकीय ऊर्जा अवसंरचना। नाभिकीय ऊर्जा, एटॉमिक एनर्जी इसको Hindi इंग्लिश में बोलते हैं, कैसे डेवलप होती है? अगर कोई लार्ज एटम, भारी परमाणु टूट जाए दो या दो से ज़्यादा एटम्स में, छोटे एटम्स में, स्मॉल एटम्स में ब्रेक हो गया, तो हमें यहाँ पर एनर्जी मिलती है। कौन से ऐसे एटम होते हैं? अगर आपने नाम सुना होगा एन बाई पी। एन क्या है? नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, और पी क्या है? Number of protons.
ये न्यूट्रॉन प्रोटॉन क्या है? ये बेसिक एलिमेंट हैं। किसी भी एटम में एक होता है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर दो लोग होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन निगेटिवली चार्ज होता है, प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज होता है। दोनों का नंबर इक्वल होता है, इस वजह से न्यूक्लियर क्या होता है? न्यूट्रलाइज होता है बिल्कुल, ना तो पॉजिटिव होगा ना निगेटिव होगा। और इसके चारों ओर, सॉरी एक गलती हो गई, ये है प्रोटॉन, यहाँ पर यहाँ पर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर चक्कर लगाता है। Number of neutrons is equal to होता है number of protons number of protons is equal to number of electrons. किसी भी एटम में नंबर ऑफ प्रोटॉन जो होंगे वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बराबर होंगे। प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज होते हैं और इलेक्ट्रॉन निगेटिव चार्ज होते हैं। इसी वजह से टोटल एटम देखा जाए तो वो क्या होता है? न्यूट्रल होता है, उदासीन होता है, ना तो उस पर पॉजिटिव होगा ना निगेटिव होगा। Number of proton number of electron के हम हमेशा हर एक एटम में ये दोनों संख्याएं बराबर होती हैं। जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स होता है वो atomic number minus number of proton कहिए या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहिए, क्योंकि दोनों का नंबर इक्वल है, आप यहाँ पर कुछ भी रख सकते हैं। ठीक, किसी भी एटम के जो एटॉमिक नंबर होता है वो नीचे होता है और एटॉमिक मास हमेशा ऊपर होता है। जैसे ये ये एटॉमिक नंबर है, यहाँ पर लिखा जाएगा और यहाँ पर एटॉमिक मास लिखा जाता है। ठीक, तो जिसका भी एन बाई पी रेशियो वो वन से ज़्यादा होता है, जिसका भी N by P ratio one से ज़्यादा होता है वो एटम्स रेडियो एक्टिव होते हैं और इन्हीं को लार्ज एटम्स की श्रेणी में रखा जाता है। जनरली ये सीरीज 82 के बाद शुरू होती है, जिसका भी एटॉमिक नंबर 82 है, लेड है शायद 82, आप रेडियो एक्टिव उसमें पीरियोडिक टेबल में देखिएगा आवर्त सारणी में 80, 82 के आसपास, 82 के बाद जो भी होगा वो सारे के सारे एटम्स किस में होते हैं? वो सारे के सारे रेडियो एक्टिव होते हैं और अधिकतर वो एटॉमिक एनर्जी के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं।
अब हमारा जो कंसर्न है वो एटॉमिक एनर्जी में यूरेनियम के ऊपर है। यूरेनियम, सबसे पहली बात तो इसका अयस्क पूछा जाता है, और इसका अयस्क क्या है? अयस्क मतलब वे खनिज जिनसे इनका एक्सट्रैक्शन होता है, वे मिनरल्स जिन जिनसे इनको क्या कर सकते हैं, निकालते हैं, तो वो होता है पिच ब्लेड। पिच ब्लेड, ठीक, पिच ब्लेड यूरेनियम का अयस्क है, ये ध्यान रखिएगा। अब बात ये होती है कि एक आपने टर्म पढ़ा होगा आइसोटोप। आइसोटोप वो होते हैं जिसको हिंदी में बोलते हैं समस्थानिक, और एक होते हैं आइसोबार जिसको बोलते हैं समभारिक। समभारी या समभारिक। ऐसे एटम्स जिनके सेम एटॉमिक नंबर होते हैं उनको बोलते हैं आइसोटोप, और जिनके सेम एटॉमिक मास होते हैं उसको बोलते हैं आइसोबार। एक फेमस आइसोटोप हाइड्रोजन का है one H one, one H two, one H three. इसको बोलते हैं हाइड्रोजन, इसको बोलते हैं ड्यूटीरियम और इसको बोलते हैं ट्राइटियम। ड्यूटीरियम को हैवी वाटर भी बोला जाता है, भारी जल। और ये कहाँ से मिलता है? समुद्र से। ठीक, ट्राइटियम ये जो आ, सूर्य में आप देखते हैं कि सूर्य इतने लाखों वर्ष से लगातार चमक रहा है, उसका कारण यही है, इनके जो हाइड्रोजन के आइसोटोप होते हैं उन्हीं के बीच में क्या होती है, वहाँ पर रासायनिक क्रियाएं होती हैं। ठीक है, तो यूरेनियम में भी आइसोटोप होते हैं। यूरेनियम के आइसोटोप कौन कौन से हैं? एक है यूरेनियम 238, दूसरा है यूरेनियम 235 और तीसरा है यूरेनियम 233। 233, 235, 238 क्या है? एटॉमिक मास है। और इसका एटॉमिक नंबर क्या है? 92 सभी का। ये आइसोटोप है। ठीक, अब बात ये आती है कि जो एटॉमिक एनर्जी होती है वो दो टाइप की होती है। दो तरीके से एटॉमिक एनर्जी हमें मिलती है। एक होता है संलयन। संलयन का मतलब हिंदी में बोलते हैं फ्यूज़न, एटॉमिक फ्यूज़न उसको बोलते हैं, नाभिकीय संलयन। दूसरा होता है फिजन, इसको बोलते हैं विखंडन। जो मैंने आपको पहले बताया, ये एक एटम दो छोटे एटम में ब्रेक होकर के एनर्जी को रिलीज करता है। अगर इसी का रिवर्स हो जाए, मतलब दो छोटे एटम मिल करके एक लार्ज एटम बनाए, तो उसको क्या बोलेंगे? यहाँ पर ए और बी मिला करके सी बनाते हैं। ए और बी दो छोटे एटम हैं, उनको मिल करके एक नया एटम की संरचना होती है, उसको बोल रहे हैं, एक नया एटम को सी बोल रहे हैं। इस केस में जो एनर्जी मिलती है उसको बोलते हैं atomic energy by nuclearfusion. दो लोग मिल करके संलयन मतलब जोड़ना, और यहाँ पर क्या है, सी जो वहाँ पर बन रहा था, सी यहाँ पर लार्ज एटम है, ये दो स्मॉल एटम में ब्रेक होकर के क्या बनाएगा, वो क्या देगा, एनर्जी। यहाँ की जो एनर्जी है वो क्या है, फिजन के द्वारा, विखंडन के द्वारा। विखंडन मतलब टूटना, लार्ज एटम दो स्मॉल छोटे एटम में ब्रेक हो रहा है। अब आपको यहाँ पर ये जरूर सोचना है कि हमें एनर्जी दोनों तरीके से मिल रही है, फ्यूजन से भी और फिजन से भी। लेकिन फ्यूजन के लिए ये हो रहा है कहाँ पर, सन में। ये जो सूर्य भगवान इतने लाखों वर्ष से बिना रुके बिना थके पूरे विश्व को जगमग कर रहे हैं और फोटोसिंथेसिस के मेन कारक बने हुए हैं। अगर प्रकाश संश्लेषण ना हो तो जीवन असंभव है, ना तो ऑक्सीजन मिलेगा और ना ही खाना मिलेगा। तो जो सूर्य में हो रहा है वो संलयन हो रहा है। इसमें क्या है, ये जो प्रोटियम मिल रहे हैं, ये जो हाइड्रोजन जिसको हम लिखे हैं इसको बोलते हैं प्रोटियम वन एच वन को, वन एच वन को प्रोटियम बोल रहे हैं, इसको ड्यूटेरियम बोल रहे हैं, इसको ट्राइटियम। तो इन्हीं में आपस में क्या होता है, संलयन होता है, आपस में फ्यूजन होता है और फिर एक नए एटम का निर्माण होता है, फिर वापस से वो दोनों मिलते हैं। इसके लिए हमें हाई टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है और सन का टेम्परेचर आपने पढ़ा होगा लगभग 6000 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है।
इतने बड़े टेम्परेचर को मेंटेन करना अपने आप में क्या है, बहुत ही टफ काम है, क्योंकि जिस भी बॉक्स के अंदर इस टेम्परेचर को मेंटेन करेंगे उस बॉक्स की दीवारें उस टेम्परेचर से पिघल जाएंगी। तो इस वजह से फ्यूजन के द्वारा अभी तक एनर्जी हम लोग प्रैक्टिकल उसमें नहीं बना पा रहे हैं। अभी हम आगे बताएंगे कि रिसर्च कुछ चल रही हैं, कुछ छोटे छोटे प्रोटोटाइप हमने बना भी लिए हैं, लेकिन लार्ज स्केल पर अभी ये शुरू नहीं हुआ है। सन के द्वारा इसका प्रैक्टिकल एग्जाम्पल है कि एनर्जी मिल रही है किसके द्वारा, nuclearfusion के द्वारा। और इसका निगेटिव एस्पेक्ट क्या है कि nuclearfusion कहाँ होता है, जो हम hydrogenbomb बनाते हैं। hydrogenbomb में कौन सी रिएक्शन होती है, एटॉमिक फ्यूजन, नाभिकीय संलयन। इसका फिजन, फिजन से एटॉमिक एनर्जी बना रहे हैं प्रैक्टिकल रूप में। जो हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट हैं वो सारे के सारे एटॉमिक फिजन पर काम कर रहे हैं। और इसका निगेटिव एस्पेक्ट क्या है कि हम इसी से atombom बनाए ले रहे हैं, परमाणु बम। तो atombom और hydrogenbomb में अंतर क्या है बेसिकली कि दोनों में प्रक्रियाएं अलग अलग हैं, एनर्जी दोनों से मिल रही है, और तो और वो एनर्जी कोई अच्छी एनर्जी नहीं है, वो विनाशकारी एनर्जी है। लेकिन वो विनाशकारी एनर्जी में एक प्रोसेस है nuclearfusion और दूसरा है फ्यूजन। तो hydrogenbomb किस सिद्धांत पर काम करता है, सूर्य के सिद्धांत पर, नाभिकीय संलयन। और atombom किस सिद्धांत पर काम कर रहा है, नाभिकीय विखंडन, nuclearfission. ठीक, तो पॉजिटिव और निगेटिव दोनों एस्पेक्ट देख लिए। अब देखिए हमारे पास थर्मल reactor हैं, fast reactor हैं और breeder reactor हैं। इन दोनों को मिला करके बन गया fast breeder reactor, और जब इन तीनों को मिला देंगे तो बन जाएगा fast breeder thermal reactor. क्या अंतर है इनमें? इनमें अंतर यह है कि इसमें यूज होता है नेचुरल यूरेनियम। किसके लिए? इनपुट मटेरियल या रॉ मटेरियल के लिए।
ठीक, रॉ मटेरियल के लिए नेचुरल यूरेनियम का इस्तेमाल किया जा रहा और इसमें किसका इस्तेमाल किया जा रहा है? नेचुरल यूरेनियम नहीं, इसमें यूरेनियम प्लस प्लूटोनियम, ये दोनों क्या हैं? पीरियोडिक टेबल के एलिमेंट हैं। ये है 92 और इसका है एटॉमिक नंबर 93, ये है 238 और ये है 239। ठीक, ये क्यों ऐसा किया जा रहा है? ये केवल और केवल इस बात पर बेस्ड है कि हमने टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट कैसे की। पहले ये आए, फिर ये आए, इसका मतलब ये क्या है? सेकंड स्टेज के हैं, और वो क्या है? फर्स्ट स्टेज के। और इसके बाद जिस थर्ड स्टेज में हम जाना चाह रहे हैं वो है advanced heavy water reactor, A H W R, advanced heavy water reactor. यहाँ पर जो रिएक्टर हैं उसको बोलते हैं B W R, boiling water reactor, या P H W R, pressurised heavy water reactor. B W R का मतलब बॉइलिंग वाटर रिएक्टर, P H W का आर का मतलब प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर। होता क्या है, एक फेज तो ये आप इसको अलग से बनाइएगा, अभी इस पर फिर से आएंगे। होता ये है कि जो हमने बताया कि एक लार्ज एटम दो स्मॉल एटम में ब्रेक हो रहा और एनर्जी दे रहा, तो ये जो लार्ज एटम है ये अपने आप अगर ब्रेक होने लगे तो उसको बोलते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट। अपने आप ही, मतलब इनके पास इतनी ज़्यादा एनर्जी आ गई कि ये अपने आप ही उसको क्या कर रहे हैं, एमिट कर रहे हैं। आपने पढ़ा होगा alpha beta gamma, madam Curie को इसी वजह से मिला। एक्सरेज आपने पढ़ा होगा, मैडम क्यूरी को इसी रेडियो एक्टिविटी की वजह से नोबेल प्राइज़ मिला। अब होता क्या है कि कुछ एलिमेंट ऐसे भी हैं जो रेडियो एक्टिव तो हैं, लेकिन हमें उस रेडियो एक्टिव एलिमेंट का इस्तेमाल करना है अपने ऊर्जा सुरक्षा को पूरा करने के लिए, ऊर्जा ज़रूरत को पूरा करने के लिए, एनर्जी नेसेसिटी को पूरा करने के लिए, फुलफिल करने के लिए। तो हम क्या करते हैं कि इस सी पर हाई वेलोसिटी न्यूट्रॉन की बम्बार्टमेंट करते हैं, बमबारी करते हैं, बौछार करते हैं इस पर।
किस पर? सी पर। तब जाकर के ये दो एलिमेंट में ब्रेक होता है और फिर एनर्जी निकलती है। ये हम जानबूझकर कर रहे हैं और इसी प्रिंसिपल का इस्तेमाल किया जाता है nuclear_energy में या nuclearreactor में। अब हैवी वेलोसिटी न्यूट्रॉन, यहाँ पर दो चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। पहला, जब आप न्यूट्रॉन इस पर बम्बार्टमेंट करेंगे, यहाँ पर मान लीजिए सी की जगह है यूरेनियम, तो यूरेनियम में जब भी न्यूट्रॉन्स की बमबारी होगी तो यूरेनियम दो पार्ट में ब्रेक हो जाएगा, दो एलिमेंट्स में ब्रेक हो जाएगा और एनर्जी मिलेगी। एनर्जी के साथ कुछ न्यूट्रॉन्स भी जनरेट होंगे। इन न्यूट्रॉन्स को हमें एब्जॉर्ब करना है समय के साथ, अदरवाइज इनकी संख्या इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो इन न्यूट्रॉन्स को, एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन्स जो आपके आए, उस उन न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? एब्जॉर्बेंट या अवशोषक। जो एक्स्ट्रा एनर्जी है जिससे कि हीट डेवलप हो रही है, वो एनर्जी धीरे धीरे डेवलप हो रही है, उस एनर्जी का इस्तेमाल हम अपने आ, पानी को गर्म करने के लिए, उसको स्टीम बनाने के लिए नहीं कर पा रहे हैं। वो हमसे क्या हो रही है, इतनी कम एनर्जी है कि अगर वो लगातार डेवलप हो रही है तो हीट जनरेट हो रही है। तो उसको हम इस्तेमाल करने के लिए, उसको हम एब्जॉर्ब करने के लिए हम क्या, किसका इस्तेमाल करेंगे? कूलेंट का। और इन न्यूट्रॉन्स की वेलोसिटी को कंट्रोल करने के लिए, वेलोसिटी कंट्रोल करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करेंगे? मॉडरेटर का। ठीक, किसका इस्तेमाल करेंगे? मॉडरेटर का। कूलेंट होता है या तो D2O, D2O का मतलब हैवी वाटर, या क्या हो सकता है, liquid sodium. Liquid sodium, Na का मतलब सोडियम है, ध्यान रखिएगा, सोडियम का जो पीरियाडिक टेबल में सिंबल है वो Na है, ठीक। लिक्विड सोडियम में लेकिन एक खतरा है, क्या खतरा है कि अगर ये पानी इसको मिल गया तो इसमें आग लग जाएगी। इसी वजह से इसको केरोसिन ऑयल में या मिट्टी के तेल में या पेट्रोल डीजल में दबा कर रखते हैं। अगर जैसे ही इसको पानी मिला, पानी चाहे वो ओस का हो चाहे नॉर्मल पानी हो, अगर जैसे ही मिला इसको ये आग पकड़ लेता है, ठीक है। तो जो आप लोग जादू में देखते हैं कि पानी में भी आग लग गई, वो यही होता है। जैसे ही सोडियम डाले आग लग गई और वो आपको दिख रहा है कि ये जादू हो रहा है, ठीक है। जो मॉडरेटर के रूप में इस्तेमाल होता है वेलोसिटी कंट्रोल करने के लिए, आ, एक ये कहिए इसको कंट्रोल रॉड्स भी बोलते हैं। तो कंट्रोल रॉड्स के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? कैडमियम और बेरियम की रॉड्स होती हैं ये। मॉडरेटर के रूप में किससे, मॉडरेटर कंट्रोल रॉड्स के रूप में किसका इस्तेमाल किया जा रहा है? कैडमियम बेरियम की, और ग्रेफाइट रॉड्स भी होती हैं। ग्रेफाइट क्या है? कार्बन का एलोट्रॉप है, अपर रूप। रटिएगा नहीं, ग्रेफाइट अगर कहा जाए कि क्या है तो जो आपके घरों पेंसिल में जो यूज होता है, पेंसिल में ग्रेफाइट ही होता है, जिससे आप लिखते हैं वो ग्रेफाइट ही है, ठीक। बहुत ही सॉफ्ट होता है वो, देखिए हाथ से भी तोड़ने पर टूट जाता है, ठीक है। तो कंट्रोल रॉड्स, मॉडरेटर और कूलेंट, इनका जरा ध्यान में रखिएगा। ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल कर रहे हैं? यूरेनियम का। अब दिक्कत कहाँ आई? दिक्कत आई यहाँ पर, यह है नेचुरल यूरेनियम। नेचुरल यूरेनियम में यूरेनियम 238 और यूरेनियम 235, 92 92, ये इसके आइसोटोप हैं। यूरेनियम 238 का कंटेंट होता है 99.3%।
और ये केवल होता है पॉइंट सेवन परसेंट। ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग बात आपको बता रहे हैं। नेचुरल यूरेनियम जिसको आप निकालते हैं पिच ब्लेड से, उसमें से 99% कंटेंट है 238 का, और 235 का कंटेंट कितना है? 0.7 परसेंट। अब जब हम इस यूरेनियम पर न्यूट्रॉन्स की बम्बार्डमेंट करते हैं, थ्री ज़ीरो एन वन का मतलब इसका एटॉमिक नंबर है ज़ीरो, एटॉमिक मास है वन, ठीक, ये और एन का मतलब न्यूट्रॉन्स है। जब हम इसकी बम्बार्डमेंट करते हैं तो ये न्यूट्रॉन इसके काम आता है और यही दो पार्ट में ब्रेक होता है। फिर सुनिए, ये यूरेनियम है टोटल, जैसे इस पर न्यूट्रॉन गिरा तो न्यूट्रॉन इसके साथ रिएक्शन करता है, इसके साथ नहीं। मतलब जो एनर्जी हमें मिल रही है वो किसके कारण मिल रही है? इसके कारण। तो जिसके कारण एनर्जी मिल रही है उसको बोलते हैं फिजाइल मटेरियल। इसको Hindi में बोलते हैं विखंडनीय पदार्थ। ये जो है, अगर इसके साथ न्यूट्रॉन मिल जाए, जैसे लिखा है 92 यूरेनियम 238, अगर इसके साथ एक न्यूट्रॉन मिल जाता है तो ये बन जाता है 92 प्लूटोनियम 239। इसको आर्टिफिशियल यूरेनियम बोलते हैं, आर्टिफिशियल यूरेनियम। अब ये जो 238 है कि अगर न्यूट्रॉन इसके साथ मिला तो ये प्लूटोनियम में बदल जाएगा। ये जो प्लूटोनियम में बदला तो प्लूटोनियम हमारा आर्टिफिशियल यूरेनियम कहलाता है। मतलब ये वही काम करेगा जो यूरेनियम करता था। और यूरेनियम क्या है? फिजाइल मटेरियल 235 वाला। तो इसको आर्टिफिशियल यूरेनियम 235 भी बोलते हैं। इसको प्लूटोनियम 239 को। तो ये जो यूरेनियम 238 है ये है फर्टाइल मटेरियल।
क्या है? फर्टाइल मटेरियल। इसको बोलते हैं उर्वर पदार्थ। अगर ज़मीन उर्वर होती है, फर्टाइल होती है, तो उसमें से उत्पादन ज़्यादा होता है। अब आपको ये समझना है कि अगर मैं नेचुरल यूरेनियम का इस्तेमाल कर रहा हूँ एटॉमिक एनर्जी डेवलप करने के लिए, तो उसमें 99.3% हमें वेस्ट मिलेगा ये, और एनर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल क्या है? केवल और केवल ये। तो हमारे पास दो विकल्प हैं, या तो इस मटेरियल को हम वेस्ट समझ करके फेंक दें, या कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप करें कि इसमें का परसेंटेज हम इधर ट्रांसफ़र कर दें। फिर से सुनिए, नेचुरल यूरेनियम में जो हमारे काम का है वो ये है, वेस्ट ये है। तो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम वेस्ट को निकाल करके फेंक दें, या वे कुछ ऐसा टेक्नोलॉजी डेवलप करें कि इस वेस्ट को, मतलब फर्टाइल मटेरियल को फिजाइल मटेरियल में बदल दें, क्योंकि हमारे काम का क्या है? फिजाइल मटेरियल। अब इस प्रोसेस को, मतलब फर्टाइल मटेरियल को फिजाइल मटेरियल में बदलने के प्रोसेस को बोलते हैं, फर्टाइल मटेरियल को फिजाइल मटेरियल में आपको बदलना है, इस प्रोसेस को बोलते हैं इनरिचमेंट। क्या बोलते हैं? इनरिचमेंट। Hindi में संवर्धन। क्या बोलते हैं? संवर्धन। अब आपको ये समझना है, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, अमेरिका हुआ, फ्रांस हुआ, कनाडा हुआ, रूस हुआ, उन्होंने ये टेक्नोलॉजी डेवलप की। अब आपको पता है कि ये आजकल इन मिनरल्स को क्रिटिकल मिनरल्स की श्रेणी में रखा जाता है, जो कि अर्थव्यवस्था के लिए एक रीढ़ का काम करें। उसमें ये nuclearreactor वाले भी एलिमेंट आते हैं। तो सभी जगह लगभग यूरेनियम का इस्तेमाल किया जा रहा है nuclear_energy के लिए। तो जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो स्वाभाविक सी बात है कि वो हमेशा reactor किसके अनुसार बनाएंगी, जो उनके यहाँ मटेरियल हो रहा है, और उनके यहाँ क्या हो रहा है? यूरेनियम। तो यूरेनियम मटेरियल का में ज, मतलब जिस reactor में uranium as a material use होता होगा वो वैसा reactor बनाएंगे, और वही reactor वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को बेचेंगे कि आप nuclearreactor लगाना चाह रहे हैं, लो हमसे खरीद लो।
तो भारत ने क्या किया, कभी फ्रांस की सहायता से, कभी जर्मनी की सहायता से, कभी कनाडा की सहायता से, कभी रसिया की सहायता से रिएक्टर्स लगाए। तो ये सारे के सारे रिएक्टर में कौन सा इस्तेमाल हो रहा है? यूरेनियम। अब वो लोग होशियार हैं, वो आपको रिएक्टर भी बेचेंगे और क्या कह रहे हैं कि हमसे यूरेनियम भी ले लो। क्यों? क्योंकि यूरेनियम हम भारत में नहीं है या बहुत ही कम मात्रा में है। तो भारत के पास दो समस्या है, रिएक्टर भी आयात कर रहे हैं, मटेरियल भी आयात कर रहे हैं, लेकिन उस मटेरियल में से वेस्टेज क्या है, ज़्यादा है, 99.3% वेस्ट। अब वो लोग क्या कह रहे हैं कि इस वेस्ट को आप अगर नॉर्मल इन्वायरमेंट में फेंक दोगे सामान्य तरीके से तो ये एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, पर्यावरण में प्रदूषण फैलाएगा। और तो और इनका लाइफ टाइम बहुत ज़्यादा होता है, हाफ ईयर लाइफ टाइम आप लोग पढ़े होंगे, अर्ध आयुकाल। प्लूटोनियम का ही चौबीस हज़ार वर्ष है, मतलब अगर प्लूटोनियम कहीं है तो चौबीस हज़ार साल बाद उसकी क्वांटिटी आधी होगी जितनी है अभी। तब तक में मानो कि कितनी सारी पीढ़ियाँ चली जाएंगी रिसाइकिल हो करके, वो मटेरियल रिसाइकिल हो या ना हो। तो क्या किया जा रहा है, तो उन्होंने कहा कि आप हमें वापस कर दो। वो क्यों उस अपशिष्ट को, उस वेस्ट को लेना चाह रहे हैं? क्यों? क्योंकि उनके पास ये टेक्नोलॉजी है। फर्टाइल मटेरियल को किस में बदल देंगे? फिजाइल मटेरियल में। तो ये जो यूरेनियम 235 का कंटेंट 0.7 है, इस कंटेंट को 5% तक बढ़ा सकते हैं, 3 से 5%। अगर आप 3 से 5% तक बढ़ाते हैं तब आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं nuclear reactor में। किसके लिए? ऊर्जा जरूरत को पूरा करने के लिए, एनर्जी आवश्यकता को पूरा करने के लिए। लेकिन अगर आप यही परसेंटेज 30 से 40% इनरिचमेंट कर रहे हैं तब आप ऊर्जा सुरक्षा के लिए, ऊर्जा जरूरत पूरा करने के लिए नहीं कर रहे हैं, फिर आप किसके लिए कर रहे हैं? न्यूक्लियर बम बनाने के लिए कर रहे हैं। तो कौन है जो निगरानी करेगा कि आप किस लिए कर रहे हैं? उसके लिए एक संस्था है IAEA, international atomic energy agency. 1971 के आसपास ये संस्था बनी है और वही निगरानी करती है पूरे विश्व में देशों को कि कौन ये काम करने के लिए कर रहा, कौन ये काम करने के लिए कर रहा। इसी के रिपोर्ट के आधार पर आपने सुना होगा, ये बार बार रिपोर्ट दे रही थी पहले कि ईरान ये काम कर रहा है और बाकी विकसित देश खास करके अमेरिका उसको ये रोकने में लगे हैं कि नहीं, आप न्यूक्लियर बम नहीं बनाइए।
कहानी समझ में आ गई? जिसके पास भी न्यूक्लियर बम है, जिसके पास भी परमाणु शक्ति है, वो विश्व का दादा। भारत को भी रोका गया था, लेकिन वैश्विक खतरों को देखते हुए भारत ने डेवलप किया। पाकिस्तान ने डेवलप कर लिया, सुरक्षा ही नहीं कर पा रहे हैं, खतरे में है उनके यहाँ। ठीक, अब आपको ये समझना है कि जो इनरिचमेंट कर रहे हैं ये किस लिए कर रहे हैं। अगर आप ये इतना कर रहे हैं थ्री टू फाइव परसेंट इनरिचमेंट, इसका मतलब कि आप न्यूक्लियर रिएक्टर के लिए में इस्तेमाल करने के लिए, मतलब ऊर्जा जरूरत पूरा करने के लिए आप कर रहे हैं। अगर आप इतना इनरिचमेंट कर रहे हैं तो इसका मतलब कि आप न्यूक्लियर बम बनाने के लिए कर रहे हैं। ठीक है, और इनरिचमेंट कैसे होता है, प्रोसेस क्या है, इसके लिए दो तीन प्रोसेस का नाम जानते रहिए। एक तो है डिफ्यूजन, अपसरण। डिफ्यूजन जैसे सेंट की शीशी खोलिए पूरे कमरे में महकने लगेगा, वो डिफ्यूजन है। दूसरा क्या है, सेंट्रीफ्यूगेशन। दूध से क्रीम निकालते हैं, ठीक उसी प्रोसेस का इस्तेमाल अभिकेंद्रीय बल का इस्तेमाल करके, सॉरी अपकेंद्रीय बल का इस्तेमाल करके हम इनरिचमेंट प्रोसेस करते हैं। और तीसरी टेक्नोलॉजी है लेज़र। लेज़र के द्वारा हम उस आइसोटोप को इस आइसोटोप में कन्वर्ट करते हैं, ब्रेक करके 238 को 235 में। ठीक है, तो भारत के पास समस्या क्या है कि अगर वो नेचुरल यूरेनियम लेता है तो वेस्ट को किसमें बदल दे, फर्टाइल मटेरियल को फिजाइल मटेरियल में बदल करके उसका मैक्सिमम यूज कर सकता है। और इसके लिए भारत ने डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की स्थापना की स्वतंत्रता के समय से ही, और डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के सानिध्य में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम भारत का चला। परमाणु ऊर्जा भारत कार्यक्रम भारत का चला तो तुरंत तो ना तो टेक्नोलॉजी आ गई, ना ही परमाणु रिएक्टर हम बना लिए। तो सबसे पहले क्या लिए, उधार लिए। फिर हमने धीरे धीरे इनरिचमेंट की प्रोसेस अचीव की, और आज हमारे पास एक संस्था है जिसका नाम है भाविनी, भारतीय नाभिकीय भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड।
इसी के अंडर में है ये संस्था। और यही संस्था सभी रिएक्टर्स के लिए, रिएक्टर्स के ऑपरेशन, कमीशनिंग, टेस्टिंग और इंस्टॉलेशन, स्थापित करना, उसको चलाना, टेस्ट करना, इन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल है यही संस्था भाविनी। ठीक, किसके अंडर में है? इसके अंडर में डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी। और इसी के अंडर में एक और संस्था है जिसका नाम है BARC, Bhabha atomic research centre. ठीक, nuclear_energy में रिसर्च करने की जिम्मेदारी किसके पास है? बार्क के पास। उसका इलेक्ट्रिक उसमें ऊर्जा जरूरत पूरा करने के लिए किसकी जिम्मेदारी है? भामिनी की। बार्क टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट करके इस संस्था के द्वारा इनको ट्रांसफ़र करता है और फिर ये अपना काम करते हैं। कम, ये एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, ध्यान रखिएगा, पब्लिक लिमिटेड कंपनी, सरकार की पूरी कंपनी है, सरकारी कंपनी है ये। कंपनी एक्ट 1956 के द्वारा ये बनी है। कब बनी है? 2003 में, 2003 में बनी। ठीक है, अब हमारे पास हमने इनरिचमेंट कर लिया, लेकिन इनरिचमेंट तुरंत तो हुआ नहीं। सबसे पहले हमने क्या किया, नेचुरल यूरेनियम का इस्तेमाल किया। तो जिस रिएक्टर में इस्तेमाल किया वो क्या थे हमारे पास? थर्मल रिएक्टर। उन थर्मल रिएक्टर का क्राइटेरिया अलग-अलग और अगर कैटेगराइज करेंगे तो दो कैटेगरी में आते हैं, एक बॉइलिंग वाटर रिएक्टर और pressurised heavy water reactor. Pressurised heavy water reactor India में अभी तक हैं 19, और बॉइलिंग वाटर रिएक्टर कितने हैं? 2। ठीक है, मैक्सिमम कौन है? Pressurised heavy water reactor. इनमें क्या समस्या पता चल गया, ये ईंधन के रूप में, फ्यूल के रूप में किसका इस्तेमाल कर रहा है? रॉ मटेरियल के रूप में नेचुरल यूरेनियम का। नेचुरल यूरेनियम में क्या समस्या है मैंने आपको बता दिया। अब उस नेचुरल यूरेनियम की समस्या को हमने हल किया सेकंड स्टेज में। ये हमारा सेकंड स्टेज का परमाणु कार्यक्रम का रिएक्टर है। ये है फर्स्ट स्टेज, ये है सेकंड स्टेज। इसको क्या बोलते हैं? एफ बी टी आर या F B R, fast breeder reactor. देखिए ब्रीडर क्यों बोल रहे हैं? तो क्योंकि यूरेनियम 238 में अगर एक न्यूट्रॉन और मिल गया तो किसमें बदल जाएगा? प्लूटोनियम में। किसमें बदल जाएगा? प्लूटोनियम में।
तो जो न्यूट्रॉन डेवलप हुए वही जो है वो क्लोज्ड साइकिल से उसी में रिएक्शन चलती रहती है और यूरेनियम से प्लूटोनियम बनता रह, बनता रहता है। और मैंने आपको क्या बताया है कि प्लूटोनियम है क्या? प्लूटोनियम है आर्टिफिशियल यूरेनियम, बस उसका नाम दे दिए प्लूटोनियम। तो स्वाभाविक सी बात है कि जो यहाँ पर हमारा वेस्ट था उसको हमने रिसाइकिल रिएक्टर के अंदर ही कर दिया और उसको एक फर्टाइल मटेरियल को फिजाइल मटेरियल में बदल दिया। तो ये हमारा क्या है, सेकेंड जनरेशन 2G nuclear reactor है, फास्ट ब्रीडर थर्मल रिएक्टर या फास्ट ब्रीडर रिएक्टर भी इसको बोलते हैं। और अगर हम थर्ड स्टेज में जाएं तो वो है advanced heavy water reactor. Advanced heavy water reactor में न्यूट्रॉन्स की ज़रूरत नहीं पड़ती, सॉरी कूलेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती। यहाँ पर कूलेंट क्या है? लिक्विड नाइट्रोजन। यहाँ पर कूलेंट क्या है? भारी जल, D2O, हैवी वाटर। ठीक, अब आपको ये ध्यान में रखना है कि अच्छा एक चीज़ और आपको बता दें, कंट्रोल रॉड और मॉडरेटर दो चीज़ होते हैं। मॉडरेटर का मतलब क्या है कि आप उनकी वेलोसिटी को कम कर रहे हैं, और कंट्रोल रॉड का मतलब न्यूट्रॉन की संख्या को ही क्या कर रहे हैं, खत्म किए दे रहे हैं या कम किए दे रहे हैं। मॉडरेटर कभी भी न्यूट्रॉन की संख्या को नहीं घटाएगा, न्यूट्रॉन की संख्या उतनी ही रहेगी, वो केवल उनकी स्पीड को कम कर देगा, वो होता है मॉडरेटर, मतलब ब्रेक लगा देगा। और जो उनको एब्जॉर्ब कर ले, रास्ते से ही हटा दे, वो क्या होता है, कंट्रोल रॉड्स। ठीक है, ये दो चीज़ें ज़रा ध्यान में रखिएगा आप। अच्छा, यहाँ पर यहाँ पर कूलेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती, लिक्विड नाइट्रो सॉरी सोडियम की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। ठीक है, advanced heavy water reactor, sorry गलत बोल दिए, कंट्रोल मॉडरेटर की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी, मॉडरेटर की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब यहाँ पर बात हो रही है किसकी, न्यूट्रॉन डिफ्लेक्टर आ गए।
वो डिफ्लेक्ट कर देते हैं, उनका पाथ ही चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यूरेनियम 238 और प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस का मिक्सचर डाला जा रहा है ईंधन के रूप में। अब समस्या ये आई कि यूरेनियम कहाँ पाया जा रहा है, मध्य एशिया में अधिकतर, ऑस्ट्रेलिया में। आज भी भारत सबसे ज़्यादा ये जो मध्य एशिया की कंट्री है, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, इनसे कजाकिस्तान सबसे ज़्यादा यूरेनियम आयात निर्यात करने वाली कंट्री है पूरे विश्व में। और यूरेनियम कहाँ से भारत ले रहा है, ऑस्ट्रेलिया से। ये दो कंट्री का नाम तो जरूर ध्यान में रखिएगा। इसी वजह से अंतर्राष्ट्रीय संबंध क्या है, लोग बनाते हैं कि कहीं से कुछ ले लिए, कहीं से कुछ ले लिए और अपनी आवश्यकता पूरा कर लिए। उनको भी, उनके यहाँ भी किसी चीज़ की कमी है तो हम उनको दे दिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट चलता रहेगा। अब हमें आपको यहाँ पर ये ध्यान में रखना है कि ना तो यूरेनियम भारत में है, ना यूरेनियम और प्लूटोनियम भारत में है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत में वर्ल्ड का 25% है थोरियम, और थोरियम को अगर देखा जाए तो इसका एटॉमिक मास होता है 232, ये है शायद 90, कंफर्म कर लीजिएगा, 90 ही है शायद। अगर मैं इसको एक न्यूट्रॉन और दे दूं तो ये किसमें बन जाएगा, 233। तो यहाँ पर ये जो हमने एच डब्ल्यू आर लिखा, यहाँ पर क्या है, थोरियम और यूरेनियम 232 और 233 का इस्तेमाल किया जाता है फ्यूल के रूप में। अभी ये डेवलपमेंट स्टेज पर है, अभी ये डेवलप नहीं हो पाया है। तो जो फर्स्ट का वेस्ट था सेकंड में यूज किए, और सेकंड का वेस्ट कहाँ जाएगा, थर्ड में। इसी को बोलते हैं इंडिया का थ्री स्टेज न्यूक्लियर प्रोग्राम, तीन चरणीय नाभिकीय योजना। पहले चरण में ये, सेकंड स्टेप में ये और थर्ड स्टेप में ये। क्यों ये आया? क्योंकि भारत में विश्व का 25% थोरियम पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है वो देख लीजिए, कोस्टल सैंड्स में, केरला हो गया, कर्नाटक हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया, और इन सैंड्स को, ये जो ओर है, इन सैंड्स में, इन सैंड्स को बोलते हैं मोनाजाइट। तो याद रखिएगा मोनाजाइट किसके लिए है? थोरियम रिसोर्स के लिए एक ओर के रूप में काम करता है। मोनाजाइट और कुछ नहीं है, इनमें कोस्टल रीजन में जो रेत होती है उसी को बोलते हैं मोनाजाइट। उसमें क्या है, थोरियम के भंडार मिले हैं अच्छे खासे। अब जब हमारे पास भंडार है और लेकिन हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम इस भंडार को यूज कर सकें, तो अभी टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट के स्टेज में है। ये पूरी कहानी हम लोग पढ़ क्यों रहे हैं? ये पूरी कहानी सिर्फ और सिर्फ इस वजह से पढ़ रहे हैं क्योंकि अगर भारत का आप मैप देखेंगे तो केवल एक ही पावर प्लांट है, nuclear reactor, nuclear power plant, जो कि उत्तर प्रदेश में है, जो कि समुद्र तट से दूर है। और कहाँ पर है? नरौरा, बुलंदशहर में। किसके नदी के किनारे है? गंगा नदी के किनारे है ये। वाटर चाहिए ही चाहिए। बाकी जितने भी आपको पावर प्लांट मिलेंगे सब के सब कोस्टल स्टेट में मिलेंगे। गुजरात में काकरापार, काकरापार अभी कुछ दिन पहले इसकी एक यूनिट में लीकेज हुआ था, कूलेंट लीक करने लगा था, ठीक है, तो इस वजह से इसकी यूनिट को बंद किया गया। 700 मेगावाट की यूनिट थी। महाराष्ट्र में है तारापुर, फेमस। कर्नाटक में है कैगा, फ्रांस की सहायता से लगा है ये। और यहाँ पर है केरल में कलपक्कम, हाँ नहीं केरल में नहीं, तमिलनाडु में है ये। तमिलनाडु का अगर मैप ऐसे है तो यहाँ पर है कलपक्कम और यहाँ पर है कुडनकुलम। हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि कलपक्कम में जिस जिसके लिए न्यूक्लियर रिएक्टर न्यूज में थे कि कलपक्कम में अभी एक प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप का मतलब पहला है एक ट्रायल के रूप में फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर को न्यूक्लियर फ्यूल वहाँ पर लोड करना शुरू किया और न्यूक्लियर फ्यूल लोड करने के बाद तुरंत नहीं चालू हो जाता है, एक निश्चित टेम्परेचर आने के बाद एनर्जी जनरेट होती है। तो जब निश्चित टेम्परेचर या निश्चित नंबर्स ऑफ फिजन शुरू हो जाता है तो उसको बोलते हैं कि ये क्रिटिकल स्टेज तक पहुंच गया, उसके बाद एनर्जी उससे जनरेट करते हैं, तुरंत ही नहीं। ठीक है, तो कलपक्कम में अभी एक prototype P F B R fast breeder reactor का इस्तेमाल किया गया, जिसकी वजह से ये फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर क्या है, न्यूज में है। तो fast breeder reactor Kalpakkam, Kudankulam, Kudankulam ये जरा ध्यान में रखिएगा। कुडनकुलम रसिया के सहयोग से है, बन रहा है। ठीक है, इस पर इसके लिए काफ़ी हंगामा किया पर्यावरणविद ने। ग्रीन पीस या ग्रीन वॉच करके जो कोई है, ग्रीन पीस ही है शायद एक एनजीओ, उस पर इल्ज़ाम लगा कि ये जो है बाहर से फंडिंग लेकर के अर्थव्यवस्था के विकास को रोक रहे हैं और लोगों को गलत जानकारी दे रहे हैं। और ये इंटरेस्टिंग बात है, आप देखते होंगे जब से एटॉमिक प्रोग्राम शुरू हुआ 1950 से आज तक न्यूक्लियर एक्सीडेंट एक भी नहीं हुए। हिरोशिमा हो गया, आपने वहाँ पर जापान में सुना होगा, ठीक है, फुकुशिमा, हिरोशिमा नहीं फुकुशिमा। अब तो हाल फिलहाल वहाँ पर न्यूज में और आया है कि जो फुकुशिमा का रेडियो एक्टिव पानी है वो जो है समुद्र में जापान डाल रहा है। पर्यावरण प्रदूषण किस हद तक है, लेकिन भारत के उसमें ऐसा नहीं है, ना तो एक भी न्यूक्लियर एक्सीडेंट और ना ही, क्योंकि इनका पहला उद्देश्य है safety first and energy last. सबसे पहले हम सुरक्षा को प्राथमिकता देंगे, ऊर्जा को नहीं। जब जरूरत मनुष्य ही नहीं रहेंगे तो फिर किसके लिए जो है एनर्जी डेवलप करेंगे। ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। तो इसीलिए न्यूज में था। तो अगर मैं एफबीआर के लाभ देखूं तो स्वाभाविक सी बात है कि पहला लाभ तो यही है कि अपशिष्ट में कमी आएगी। क्यों? क्योंकि जो पहले स्टेज का अपशिष्ट है, वेस्ट है, वो हम इसके लिए फ्यूल के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक, ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है। दूसरा बात क्या है कि सेकंड स्टेज का रास्ता साफ हो रहा है। सेकंड स्टेज के लिए कदम या विकास, सेकंड स्टेज पर हम मूव कर रहे हैं। ठीक है, थर्ड, थर्ड स्टेज के लिए मार्ग प्रशस्त। सेकेंड स्टेज में जब मूव कर जाएंगे तो थर्ड स्टेज के लिए आगे का काम करेंगे। यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। अगर आप हाल फिलहाल न्यूज़ सुनते होंगे तो दो साल के अंदर कनाडा ने सबसे पहले, क्योंकि फुकुशिमा इंसिडेंट भी अभी दो चार छः साल में हुआ है, तो कनाडा ने अपने सभी परमाणु रिएक्टर्स, कनाडा या फ्रांस, जहाँ तक मुझे याद है कनाडा है, उसने सभी न्यूक्लियर रिएक्टर क्या कर दिए, बंद कर दिए। फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर में वर्ल्ड में जो अमेरिका हुआ, यूके हुआ, ब्रिटेन, ठीक, यूनाइटेड किंगडम, और ये फ्रांस हुआ, जर्मनी हुआ, फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर उन्होंने अपने यहाँ चालू नहीं किए। फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर चालू करने वाला भारत इकलौता देश है जो कि कॉमर्शियल लेवल पर इसको प्रमोट कर रहा है। सेकंड इसका स्टेज का nuclear program का ये एक घटक है फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर, ठीक है। तो एक थोड़ा ऊर्जा सुरक्षा संबंधित जो है एक इशू भी आता है सुरक्षा संबंधी कि फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर वर्ल्ड में जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उन्होंने अपने सुरक्षा कारणों से फ़ास्ट ब्रीडर रिएक्टर का कॉमर्शियल यूज नहीं किया। भारत पहले ऐसा देश है जिस जो इसको कॉमर्शियलाइज कर रहा है, ठीक है। चाइना का भी अभी क्या है, इनिशियल फेज पर है, लेकिन इन्होंने क्या किया, कलपक्कम में शुरू कर दिया, ठीक है। अपशिष्ट में कमी आ रही है और थर्ड स्टेज के लिए मार्ग प्रशस्त हो रहा है। और क्या हो सकता है, आ, तकनीकी उन्नति भी कह सकते हैं, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, ठीक। अब जो हमें समझना है वो ये समझना है कि भारत में 19 तो हो गए P H W R, pressurised heavy water reactor, दो हैं बॉइलिंग वाटर रिएक्टर। ये दो बॉइलिंग वाटर रिएक्टर कहाँ हैं? तारापुर में, महाराष्ट्र में, और दो हैं fast breeder reactor F B R, कहाँ? कलपक्कम। टोटल कितने हो गए? तेईस।
ये वो हैं जो कमर्शलाइज हैं, रिसर्च के लिए अलग हैं, जो बार्क में काम कर रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। ये वो हैं जिनसे हम एनर्जी डेवलप कर रहे हैं, और जो हमारे nuclear program के लिए हैं वो अलग हैं, उनको हम आई ए ई के ये आई ए ई ए के निगरानी में नहीं रखे हैं, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के निगरानी में उनको नहीं रखा जाता। जो कमर्शियलाइज हैं उन्हीं को उनसे निगरानी के उसमें रखा जाता है। आई ए ई ए इन्हीं की खाली निगरानी करेगा, जो हमारे डिफेंस सेक्टर से रिलेटेड हैं, atombom से रिलेटेड हैं, उनके लिए उनकी निगरानी हम उनसे नहीं कराएंगे, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और क्या आपको ध्यान में रखना है कि अभी तक इंडिया में 7.5 गीगावाट कहाँ से आ रहा है? न्यूक्लियर पावर प्लांट से आ रहा है। ये टोटल एनर्जी का कितने परसेंट है? लगभग तीन परसेंट के आसपास, 2.8 परसेंट। मतलब टोटल एनर्जी जनरेशन में न्यूक्लियर पावर की जो कैपेसिटी है, जो योगदान है, वो कितना है? लगभग तीन परसेंट के आसपास। 2030 तक भारत ने लक्ष्य बनाया है कि इसको हम थ्री टाइम्स कर देंगे, मतलब साढ़े सात के बजाय क्या कर देंगे? साढ़े बाईस गीगावाट, ठीक। बाकी देखिए करते हैं कि नहीं करते, ये तो एक लक्ष्य है। एक नाम सुने होंगे S M R, small modular reactor. इनकी कैपेसिटी कितनी होती है? 300 मेगावाट से कम, जिस पर जो अभी कलपक्कम में काम चल रहा fast breeder reactor में हम फ्यूल भर रहे हैं, वो क्या है? 500 मेगावाट का है, ठीक है। तो 300 मेगावाट से कम वाले जो कैपेसिटी के रिएक्टर होते हैं वो स्मॉल मॉडुलर रिएक्टर होते हैं। पहली बात तो ये मॉडुलर के नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि इनके कंपोनेंट ला करके कहीं अलग अलग जगह बने हैं और एक साथ जोड़ करके रिएक्टर बना दिए, तो ये कॉम्पैक्ट होते हैं साइज में। ठीक वैसे ही जैसे कहा गया कि शुरुआत में पंडित नेहरू ने कहा था कि ये जो बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं, जो बड़े बड़े डैम बनाए हैं, भाखड़ा नांगल हो गया, हीराकुंड हो गया, ये सब क्या है? आधुनिक भारत के मंदिर हैं। लेकिन इनसे क्या हुआ कि पर्यावरणीय समस्याएं इतनी ज़्यादा हो गई, लोगों का विस्थापन इतना ज़्यादा हो गया कि हम बाद में इससे क्या हो गया, मोहभंग हो गया। तो अब क्या क्राइटेरिया रखा गया कि small hydro power plant develop कीजिए। नदी बह रही है वहीं पर थोड़ा सा एरिया में अपना डेवलप कर लिए पावर प्लांट, और कुछ नहीं तो 20, 30, 50 गांवों को या एक ज़िले को ही क्या कर दिए, बिजली से प्रकाशित कर दिए, लाइट दे दिए। तो छोटे छोटे स्केल पर कीजिए ताकि लोगों का विस्थापन भी कम हो और हमारी ऊर्जा की ज़रूरतें सतत रूप से पूरी हो सकें। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की जा रही। तो ठीक वैसे ही यहाँ पर भी जो लार्ज, अब जैसे कुडनकुलम वाले में था, लोग हंगामा कर रहे थे जो विस्थापित हो रहे थे, और हंगामा करना लाजमी है भाई, सीधी सी बात यह है कि जल जंगल ज़मीन जो अभी तक उनका था उससे आप उनको विस्थापित कर रहे हैं। तो क्या हुआ कि स्मॉल मॉडुलर रिएक्टर्स की धीरे धीरे अवधारणा आई, तो ये भी आप न्यूज में पढ़ेंगे, ठीक है। इसमें भी सारा प्रोसेस यही है, बस ये क्या है, स्मॉल स्केल पर काम करते हैं, ठीक है। अब तो फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट भी आ रहे हैं, रसिया में, साइबेरिया में चल रहा है। रसिया पहली कंट्री है जिसने बनाया, अब शायद सेकंड उसमें कनाडा या चीन बना रही है, मुझे ध्यान नहीं है, वो आप सर्च कर लीजिएगा, लेकिन इतना श्योर हूँ मैं कि रसिया फर्स्ट है जिसने फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट, उसका वो चल रहा है, ऐसा नहीं कि वो खाली रिसर्च के उसमें है, धूमधाम से चल रहा है। आर्कटिक सागर में उन्होंने उतारा है, आर्कटिक ओशन में, ठीक है, फ्लोटिंग न्यूक्लियर पावर प्लांट। और और क्या इसमें, और तो इसमें कुछ नहीं छूटा है। अच्छा हाँ, एक चीज़ और बता देता हूँ, जो मैंने कहा कि nuclearfusion से एटॉमिक एनर्जी भी बनाने की बात चल रही है, तो उसके संबंधित एक प्रोजेक्ट है, उसका नाम ध्यान रखिएगा, I T E R, international thermal nuclear thermonuclear experimental reactor. क्या कर रहे हैं, nuclearfission के द्वारा, फ्यूजन के द्वारा हम इसमें मतलब एक तरीके से आर्टिफिशियल सन बनाने की बात की जा रही है। देखिए सूर्य बनाना मतलब क्या है कि 6000 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर लगातार बनाए रखना, और ये तभी बन सकता है कि अगर मुझे इस बॉक्स में बनाना है, नीचे से क्लोज्ड है, क्यों? क्योंकि इसी टेम्परेचर पर ही nuclearfusion हो सकता है, नाभिकीय संलयन हो सकता है, क्योंकि सूर्य का लगभग टेम्परेचर इतना तो है ही है, पूरा तो मेजर नहीं किया गया, लेकिन हाँ दूर से जो मेजर किया गया वो ये है। तो इस टेम्परेचर को मेंटेन अगर हम करेंगे तभी nuclearfusion होगा।
अब अगर इतना टेम्परेचर हम जहाँ पर मेंटेन करेंगे तो ये दीवालों के पास उतनी सहन शक्ति होनी चाहिए, ये उस मटेरियल की बनी होनी चाहिए कि जो इतना टेम्परेचर लगातार सहन कर सकें। एक दो मिनट, एक दो सेकंड सूर्य जो है केवल झपकी दे करके चला जाए वो सही नहीं है। कंटिन्यू अगर एनर्जी चाहिए तो एक आर्टिफिशियल सन की बात की जा रही। तो इसके लिए क्या किए, पहले क्या हुआ, स्वाभाविक सी बात है कि पहले डेवलप्ड कंट्रीज़ का ये मॉडल होगा, छोटी मोटी कंट्रीज़ को पूछती भी नहीं है, और ख़ास करके ऐसी कंट्रीज़ को जो कि जो है विकासशील हो, तो वैसे भी उनकी बदनामी वाली बात हो जाती है कि एक एलीट ग्रुप में ये दूसरे लोग कहाँ से आ गए। तो आपको देखने से ही लग रहा होगा 2006 से ये प्रोजेक्ट, 2006 से नहीं 1990 के आसपास से ये प्रोजेक्ट चल रहा है। 2006 में इसमें भारत शामिल हुआ, भारत को बुलाया गया। क्यों? क्योंकि जो भारत की टोकोमैक टेक्नोलॉजी है, पोटोमैक, पोटोमैक, टोकोमैक नहीं, पोटोमैक, पोटोमैक टेक्नोलॉजी है प्लाज्मा से रिलेटेड। प्लाज्मा क्या है? सॉलिड की जो सॉरी जो द्रव्य होते हैं, फ्लूइड होते हैं, उनकी जो है तीसरी स्टेज, वो चौथी स्टेज, जो ठोस द्रव और गैस के अलावा चौथी स्टेज क्या होती है? प्लाज्मा, जो ना कि ठोस है, ना सॉलिड है, ना लिक्विड है और ना ही गैस है। तो प्लाज्मा में क्या होता है कि आप जिस भी, जब जब भी आप, जो भी आपके भाई बहन बीएससी एमएससी करें या आगे रिसर्च में जाएं, तो लोग प्लाज्मा से ऑक्सीजन प्लाज्मा बनाते हैं। किसके लिए? क्लीन करने के लिए। जैसे अगर आपको ये एक जार है, उल्टा जार, अगर आप इसको, और इसमें खूब कोयला लगा है या खूब गंदा है, तो इसके अंदर अगर आप ऑक्सीजन प्लाज्मा बना देंगे तो ये बिल्कुल वैसे ही साफ़ हो जाएगा जैसे बिल्कुल नया हो जाता है ग्लास। तो प्लाज्मा क्या करते हैं, प्लाज्मा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके देखिए ये एक आर्टिफिशियल सन बना दिए, और ये जो दीवारें हैं इनके इनके बीच में क्या क्रिएट कर दीजिए, प्लाज्मा। प्लाज्मा का क्या मतलब है कि इनका इनका कोई भी Physical कांटेक्ट नहीं है, बीच में एक गैस की क्या है, एक मटेरियल के फोर्थ स्टेज की एक लेयर है जो कि इनके इनके बीच में डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं करने देगी। अब जब डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं करने देगी तो जो दीवार हैं इनको डायरेक्ट 6000 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर नहीं मिलेगा, वो किसको मिलेगा? प्लाज्मा को। और प्लाज्मा इतना टेम्परेचर को होल्ड कर सकता है।
ठीक है, तो पोटोमैक टेक्नोलॉजी इंडिया के एडवांस है, इंडिया चाइना की, तो इसी वजह से इनको शामिल किया गया उसमें। तो ये थोड़ा नाम ध्यान रखिएगा, बाकी ये पूछा गया है आपके एग्जाम में iter क्या है, तो इस वजह से थोड़ा आपको बता दिए। ठीक, तो आज के लिए इतना ही। अब अगर आपके पास न्यूक्लियर, देखिए 200-250 शब्दों में लिखने को आता है, तो आपके पास इतना मटेरियल हो गया कि आप भारत के nuclear program को तीन चरणों वाला जो है वो लिख सकें। और तो और जो इशूज चल रहे हैं, क्रिटिकल मेटल्स हैं, क्रिटिकल मटेरियल्स हैं ये, तो लोग जो है कंट्रीज़ क्या करती हैं, अच्छा न्यूक्लियर बम के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, तो जिससे भी एक इंडिया का एग्रीमेंट है वहाँ से ये किया गया है कि उनके यूरेनियम का इस्तेमाल न्यूक्लियर बम के लिए इस्तेमाल नहीं होगा, न्यूक्लियर बम बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। तो ये सब चीज़ें ज़रा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और आशा करते हैं कि चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अगर कहीं कुछ गलती हो गई हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। दूसरी बात, और तो इसमें कुछ ठीक है, ये तो बता ही चुके। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, Previous year क्वेश्चन ज़रूर देखते रहिए। और 16 जून को आपका पेपर है UPSC का, उसके लिए ऑल द बेस्ट। अभी से आगे देखते हैं। धन्यवाद।